हेलो दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल Desi Profit Talk में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिनकी low salary होती है और उन्हें personal loan चाहिए होता है, तो कौन से मार्केट में टॉप क्लास के बैंक है, वो कितनी सैलरी पे, कितनी मिनिमम सैलरी पर जो है वहाँ से आप क्या क्या इंटरेस्ट रेट पे जो है वो आपको लोन मिल सकता है। तो अगर आपकी भी सैलरी पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार के आसपास है ना, और आपको कुछ अर्जेंट बेसिस पे लोन की ज़रूरत है, जिसमें personal loan सबसे ज़्यादा फेमस है, जो कि काफ़ी जल्दी जो बैंक है वगैरह जो है वो सैंक्शन कर देते हैं, बट personal loan पे क्या है बहुत हाई इंटरेस्ट रहता है। ये आपको अपने माइंड में जो चीज़ है वो याद रखनी। बट इवन स्टिल आपको क्या है बहुत ज़्यादा अर्जेंट पैसे की ज़रूरत है, आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा कम है, तो यहाँ पर जो है हम बात करने वाले हैं personal loan for low salary के लिए, ठीक है। तो आपके लिए ही वीडियो होने वाला है। अगर आपकी सैलरी जो है वो पंद्रह से बीस हज़ार के बीच में जो है पर मंथ आप अर्न करते हो, चाहे तो वो प्राइवेट बैंक हो, चाहे तो वो चाहे तो आप प्राइवेट सेक्टर से अर्न करते हो, चाहे तो गवर्नमेंट सेक्टर से अर्न करते हो, ठीक है ना। तो अब हम यहाँ समझने वाले हैं कौन कौन से टॉप क्लास बैंक है, जिसमें कि सबसे पहला बैंक आ रहा है जो कि काफ़ी फेमस बैंक है, वो है एक्सिस बैंक, ठीक है ना। एक्सिस बैंक में क्या इंटरेस्ट इंटरेस्ट रेट चल रहा है आपका, तो वो चल रहा है आपका बारह से लेकर के इक्कीस परसेंट है। ये भी डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, क्या उसका जॉब क्राइटेरिया इस चीज़ों के ऊपर है। तो आप इसके बीच में आप कहाँ कहाँ पर आपका इंटरेस्ट वेरी करेगा ना, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा डिटेल जो है वो आपको बैंक से ही जा करके मिलेगी। यहाँ पर जो हम एक मोटा मोटा डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि भाई मेरी इतनी सैलरी है तो मेरे को कितना इंटरेस्ट जो है वो पे करना पड़ेगा और मैक्सिमम जो है मुझे कितना लोन मिल सकता है। तो आप देखोगे यहाँ पे मिनिमम मंथली इनकम जो है अगर आपकी पंद्रह हज़ार है तभी ही आप जो है वो personal loan के लिए एक्सिस बैंक में अप्लाई कर सकते हो, जिसमें आके आपको बारह से इक्कीस परसेंट का एनुअल बेसिस का जो है वो इंटरेस्ट रेट आपको बैंक में पे करना पड़ सकता है। और आपको मैक्सिमम जो लोन है वो कितना मिल सकता है, वो आपको मिल सकता है पंद्रह लाख तक, ठीक है ना। और लोन का जो टेन्योर रहेगा वो रहेगा बारह से लेकर के साठ महीने का, ठीक है ना। मतलब बारह से लेकर के, मतलब कि एक साल से लेकर के पाँच साल का जो है वो आपका रहेगा कि मिनिमम एक साल और मैक्सिमम पाँच साल में जो है वो आपको लोन को चुकाना पड़ेगा। उसी के अकॉर्डिंगली जो है वो ये इंटरेस्ट रेट भी वो वेरी करेगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं दूसरे बहुत ही पॉपुलर बैंक में जो कि गवर्नमेंट बैंक है, जो कि है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ पर क्या इंटरेस्ट रेट रहेगा, देखो थोड़ा सा personal loan जो है वो गवर्नमेंट बैंक से लेना थोड़ा सा टफ होता है, प्राइवेट बैंक तो बहुत जल्दी सैंक्शन कर देते हैं ना, बट गवर्नमेंट बैंक में आप देख रहे हो यहाँ पर जो एसबीआई में इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट रेट है, नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट जो है वो आपको पर एनम का इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। यहाँ पर भी आपकी मिनिमम सैलरी जो है वो पंद्रह हज़ार तक या पंद्रह हज़ार से ऊपर होनी चाहिए। और यहाँ पर जो maximum loan का अमाउंट है वो है भाई बीस लाख तक। और यहाँ पर जो मैक्सिमम मंथ है जिसमें आपको जो लोन है वो मतलब जमा करना होगा वो है बहत्तर, ठीक है ना। मतलब छः साल के अंदर अंदर जो है वो आपको लोन को जो है वो बैंक को वापस करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको nine point six zero percent का जो है वो एनुअल जो है वो आपको इंटरेस्ट रेट इस पर लगेगा जाकर के। फिर तीसरा आपका जो कि प्राइवेट सेक्टर में सबसे बड़ा बैंक है वो है HDFC bank, जिसमें कि भाई अगर आप इंटरेस्ट रेट देखोगे तो ten point seven five percent से लेकर के इक्कीस point three zero percent per annum मतलब पर साल के आसपास। और यहाँ पर जो भाई मिनिमम रिक्वायरमेंट है यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा है, अगर आपकी सैलरी जो है वो पच्चीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है तो आपको आप एच डी एफ सी में जो है personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आप maximum loan का अमाउंट आप देखोगे जाकर तो वो आपको मिलेगा फोर्टी लाख के आसपास। और यहाँ के भी जो चुकाने की जो एक वो टाइम रहेगा वो रहेगा एक साल से लेकर के पाँच साल के अंदर जो है वो आपको लोन चुकाना पड़ेगा। चौथे नंबर पे आपका बैंक आता है H D B financial services, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट रेट है, इसको तो हम लीग से ही बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, क्योंकि भाई इसका कोई मतलब ही नहीं बन रहा ना, इतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट में क्यों लोगे जा करके आप लोन ना। अब यहाँ पर आप देखोगे जाकर तो यहाँ पर हम चलते हैं एक और पॉपुलर बैंक के बारे में, जो कि है IDBI Bank, ठीक है। इनको भी हम स्किप कर दे, कर देते हैं। IDBI Bank में हम देखेंगे, हम उनको दे, देखने की कोशिश करते हैं जो 10% से नीचे चार्ज कर रहे हैं, ठीक है ना। 9.5% पर एनम से लेकर के 14% के आसपास जो है वो इंटरेस्ट रेट आपका जो है वो लगेगा। यहाँ पर भी जो आपकी मिनिमम सैलरी है वो पंद्रह हज़ार रुपये होनी चाहिए। लोन आप मैक्सिमम जो है वो पाँच लाख ही तक ले सकते हो यहाँ से, और इसमें भी जो चुकाने का समय रहेगा वो रहेगा बारह से लेकर के एक साल से लेकर के पाँच साल तक। कई बार क्या होता है कि यार हम स्टेट बैंक वगैरह में अप्लाई करते हैं, हमारा लोन, लोन रिजेक्ट हो जाता है, तो अल्टरनेटिव में हम कहाँ जा सकते हैं? अल्टरनेटिव में आप जा सकते हो भाई एच डी एफ सी में जा सकते हो, ठीक है ना। और आप अगर हम देखें जाके तो IDBI में जा सकते हो अगर आपकी लोन की रिक्वायरमेंट जो है वो कम है, पाँच लाख तक है, ठीक है ना। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप जो चीज़ें हैं वो देख सकते हो, बट जो आपकी सैलरी है वो पंद्रह से लेकर के आपकी बीस या पच्चीस हज़ार के बीच में जो है होनी चाहिए। उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप बैंक वगैरह जो है वो डिसाइड कर सकते हो। और उससे आप कोई भी अगर अर्जेंट बेसिस में आपको रिक्वायरमेंट है ना तो आप जो है personal loan की तरफ जो है इन बैंकों से जो है वो आप ले सकते हो। यहाँ पर है ना ये बेस्ट बैंक है personal loan के लिए, ठीक है ना। और जितने यार मार्केट में चल रहा है, ऐप से चल रहा है, वहाँ इंस्टेंट आपको तीस हज़ार चालीस हज़ार लोन मिल जाता है, वो थोड़े ज़्यादा रिस्की रहते हैं ना। जब भी आपको personal loan की रिक्वायरमेंट हो तो बेटर रहेगा कि जो लीडिंग बैंक हो उनके ही साथ आप जाओ, ठीक है ना। या उसके अगर मान लीजिए आपका मेन बैंक में नहीं सेक्शन हो पा रहा है ना, तो आप जो है वो अल्टरनेटिव बैंक की तरफ भी जो है वो दे सकते हो। बट आपको पूरी जांच पड़ताल जो है वो बैंक में जा कर के ही करने के लिए ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है बहुत फ्रीक्वेंट बेसिस में चेंज होती रहती है। यहाँ पर वीडियो बनाने का सिर्फ ये माध्यम है कि आपको एक आइडिया लग जाए कि भाई मेरी सैलरी इतनी है तो कौन कौन से बैंक है जो एक बढ़िया लोन मतलब कि वहाँ से मुझे personal loan मिल सकता है। अब थोड़ा सा हम यहाँ पर डिटेल में चले जाकर Axis बैंक की बात करें जाकर के, तो प्रोसेसिंग फीस की हम देखेंगे चल के, बैंक का नेम है Axis बैंक, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर लिखा भी है कि आप सैलरीड एम्प्लॉय होने चाहिए, पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट कंपनीज में अगर आप काम कर रहे हो ना तो आप जो है वो personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। Axis बैंक में आप देखोगे प्रोसेसिंग फीस की बात करें तो at the discretion of the bank, मतलब कि ये आपको प्रोसेसिंग फीस जो है ये आप पर्सन टू पर्सन डिपेंड करती है जाकर के, ये आपको बैंक वगैरह में ही पता चलेगी। ईएमआई पे अगर हम देखें जा करके पर लाख, एक लाख पर आपकी जो ईएमआई है वो बनेगी जाकर के दो हज़ार दो सौ चौबीस रुपये। और प्री क्लोजर चार्जेस, मतलब कि आप अगर जल्दी बैंक चुका दे में पैसा चुका देते हो ना तो उसमें आपको किसी भी तरीके की जो है वो पेनाल्टी टाइप की जो चीज़ है वो नहीं लगेगी जाकर के।
SBI की एक्सप्रेस क्रेडिट कार्ड लोन की अगर हम बात करें जाकर के, ये जो SBI का लोन था SBI express credit card loan, तो यहाँ पर जो हमें 20 लाख का सिग्नल, यहाँ पे आप देखोगे बैंक को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो प्रोसेसिंग फीस है वो नील है। कब तक नील है? 31 जनवरी 2022 तक, मतलब कोई ऑफर चल रहा है इनका, उसके थ्रू जो है ये प्रोसेसिंग फीस नील है। ईएमआई भी काफ़ी कम है अगर हम एक्सिस बैंक की अपेक्षा देखें जाकर के, तो यहाँ पर जो ईएमआई आपकी पड़ रही है वो 1 लाख पे पड़ रही है एक हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये। और प्री प्री क्लोजर चार्जेस में as per the lenders terms and condition, यानी कोई टर्म्स एंड कंडीशन होगी उसके अकॉर्डिंगली अगर आप मान लीजिए जल्दी लोन चुका देते हो, जो भी आपने अवधि बताई होगी, तो हो सकता है कुछ पेनाल्टी चार्जेस वगैरह भी जो है वो लग लग सकते हैं जाकर, ठीक है। तो वो आपको जो है वो आपको देखना पड़ेगा बैंक में जाकर। अब हम देखते हैं चल के H D F C bank personal loan के लिए, तो यहाँ पर H D F C personal loan में लोन में अगर हम देखें तो इनकी कुछ प्रोसेसिंग फीस है जो कि है up to two point five percent, minimum दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे और मैक्सिमम जो है वो पच्चीस हज़ार। तो डिपेंड करता है कितना बड़ा आप जो है वो लोन ले रहे हो। ई एम आई हम देखें जाकर के पर वन लाख पे आप देखोगे जाकर के ना, तो आप दो हज़ार एक सौ उनचास रुपये है। और प्री प्री क्लोजर चार्जेस आप अगर देखोगे जाकर के तो दो से चार परसेंट चार्जेस हैं, ठीक है ना। आपने मान लीजिए लिया छः साल के लिए, आप तीन साल में लोन को क्लोज करवाना चाहते हो, तो कुछ इस तरीके के जो है वो एडिशनल चार्जेस भी आपको देने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो अब हम देखते हैं जाकर के H D B financial services, इसको तो हमने वैसे भी स्किप ही कर दिया हुआ था, ठीक है। I D B I bank personal loan का हम देख लेते हैं क्या है, तो इसका भी हम देखें एट द, यहाँ पे भी आपको प्रोसेसिंग फीस जो है वो बैंक में ही जाके पता चलेगी आपके जो भी किस तरीके का आप लोन ले रहे हो और आप किस तरीके के एम्प्लॉय हो, सरकारी हो प्राइवेट हो। ईएमआई अगर हम देखें जाके, ईएमआई अगर इसकी पड़ेगी जाके पर वन लाख में दो हज़ार एक सौ इक्कीस सौ के आसपास है। और प्री पेमेंट चार्जेस जो है वो जीरो से लेकर के two percent of outstanding amount है। तो इस तरीके का जो है वो कुछ आपको देख सकते हो। और अगर हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो आपको मेजरली रिक्वायरमेंट रहते हैं तो वो भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं personal loan के लिए ना। तो ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, एक जो फॉर्म होता है personal loan के लिए, वो फॉर्म आपको फिल करना पड़ेगा। आईडी आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए होगा, ठीक है, जिसमें आपका पासपोर्ट की कॉपी चल जाएगी, ड्राइविंग लाइसेंस चल जाएगा, आधार कार्ड चल जाएगा, वोटर आईडी कार्ड चल जाएगा। Proof of resident address proof चाहिए होगा, जिसमें आपका आधार कार्ड चल जाएगा, ड्राइविंग लाइसेंस आपका चल जाएगा, वोटर आईडी कार्ड चल जाएगा, ठीक है। Bank statement of the last three months, तीन मंथ का जो है वो आपका बैंक स्टेटमेंट चाहिए होगा कि भाई एक्चुअल में जो है वो आपकी सैलरी आ रही है कि नहीं आ रही, ठीक है ना। Latest salary slip with form sixteen, ठीक है। अब जब आप कंपनी में काम करते हो ना तो आपका एक फॉर्म सिक्सटीन मिलता है टैक्स वाला, वो आपको देना पड़ेगा। और जो भी आपकी एक सैलरी स्लिप मिलती है ना वो आपको सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी। प्रूफ ऑफ एज, एज का प्रूफ आपको देना पड़ेगा जिसमें आपकी मार्कशीट वगैरह चल जाएगी टेंथ वाली ना। Recent passport size photograph, passport size photograph लगेगी, सिग्नेचर वेरिफिकेशन जो है वो प्रूफ लगेगा जाकर। तो इस तरीके की जो है वो आपके डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट भी रहेगी आ, personal loan के लिए। तो I hope आपको यार थोड़ा सा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, और अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हो ना।
और हम ऐसे ही जो है वो इंटरनेट में जो भी बढ़िया इन्फॉर्मेशन रहती है, कई सारे डॉक्यूमेंट को, कई सारे ब्लॉग्स को स्टडी करके जो है वो हम एक वीडियो में आपके लिए जो है वो इन्फॉर्मेशन लेकर के आते हैं, ताकि आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इधर उधर जा कर के खोजनी ना पड़े, आपको एक बेसिक बेसिक चीज़ों का आइडिया हो जाए, देन फिर जो है वो आपको डिसीजन ले सकते हो। डिसीजन लेने के लिए आपको ऐसे नहीं लेना, आपको डिफरेंट डिफरेंट बैंक में जा करके ये सारी इन्फॉर्मेशन को वेरीफाई भी करना है, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये टाइम टू टाइम जो है वो चेंज होती रहती है। ठीक है, अभी जो हम देख रहे हैं इस टाइम पे वो ये चल रहा है, ठीक है, आगे जा कर के जैसा मार्केट रहेगा, भाई महंगाई बढ़ेगी या जिस तरीके का इन्फ्लेशन बढ़ेगा उस हिसाब से जो मार्केट है वो शिफ्ट होता रहे ऊपर, तो ये सब चीज़ें जो है वो चेंज भी होती रहती है ना। तो यहाँ पर एक आपको आइडिया लगा होगा कि अगर आपकी सैलरी कम है, कम सैलरी आप जो है मंथली विड्रॉ करते हो कंपनी वगैरह से ना, और आप चाहते हो कि कोई अर्जेंट सिचुएशन के तहत आप लोन लेना चाहते हो, तो ये जो कुछ पॉपुलर बैंक है आप या इनके थ्रू जो है वो आप लेन लोन जो है वो ले सकते हो। और लोन जो है वो आपका पाँच लाख मिनिमम से लेकर के जो है वो बीस लाख तक जो है वो आप इसी तरीके से पंद्रह हज़ार सैलरी में जो है वो लोन आपको मिल सकता है जाकर के, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो जो है वो अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ही यूज़फुल जानकारी के लिए आप आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और हम मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।